हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, आज उन सभी defence पेंशनर के लिए एक छोटी सी गुड न्यूज़ है। वो गुड न्यूज़ आई है voice of ex serviceman society की तरफ से। देखिए, जिन्होंने 12 मार्च को दिल्ली जंतर मंतर पर अपने धरने का जो है आह्वान किया और वहाँ पर अपनी मांगे जो हैं रक्षा मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय तक पहुँचाई। देखिए, उससे पहले भी ये रक्षा सचिव से मिल चुके हैं और अपनी बातों को समझा चुके हैं। तो देखिए, उसका असर ये हुआ और इन्होंने देखिए अभी भी अगस्त क्रांति की बात की थी कि 6 अगस्त में 1 लाख से ज़्यादा जितने भी भूतपूर्व सैनिक हैं, जे सी ओ, एन सी ओज, एस सी ओज, वो सब मिलके जंतर मंतर पर फिर धरना देंगे अगर ज़रूरत पड़ती है तो। देखिए, उसके लिए हमें तैयार रहना होगा। तो देखिए, इसका असर ये हुआ कि भारत सरकार कुछ मांगे मानने के लिए तैयार हो गई है। वो जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, आप देख सकते हैं इतना बड़ा संख्या बल भूतपूर्व सैनिकों का। जब हमें one rank one pension मिला था 2014-15 में, तो देखिए उस टाइम जैसा माहौल फिर दोबारा है। तो यानी हर 5 साल में, 7 साल में यहाँ पर धरने पर क्यों बैठना पड़ता है भूतपूर्व सैनिकों को। देखिए, इसमें जो है आप पढ़ेंगे यहाँ पर खुशखबरी, 12 मार्च 2023 को जंतर मंतर पर voice of ex serviceman society और सहयोगी संस्थाओं के विशाल, अनुशासित और विषय केंद्रित प्रदर्शन। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, डिसिप्लिन्ड था और एक सेंट्रली फोकस्ड था कि हमारा टारगेट क्या है, हमारी मांगें क्या हैं। और अगस्त क्रांति की घोषणा का इतना असर हुआ। अगस्त क्रांति की बात की तो उसका असर ये हुआ कि सरकार चार आर्थिक मांगे, आर्थिक मांगे का मतलब ये है जहां पर पैसा इन्वॉल्व है, यानी जहां आपको मॉनेटरी बेनिफिट मिल सकता है, तो चार वो मांगे और चार डिस्क्रिमिनेटरी यानी जो भेदभावपूर्ण ऐसे चीज़ें थी जो मांगे डिमांड्स में थी, हमारी मांग में थी, उन चार मांगों को मानने के लिए सैद्धांतिक रूप से तैयार हो गई है। यानी चार प्लस चार आठ मांगे ऐसी हैं। देखिए, उस ज्ञापन में अगर आपको पता है तो टोटल 15 मांगे थी। इन 8 मांगों को सरकार सैद्धांतिक रूप से मानने के लिए तैयार हो गई है। लेकिन अगस्त क्रांति के दिन कम से कम 1 लाख भूतपूर्व सैनिकों और उनके परिवार के सदस्यों के साथ रामलीला ग्राउंड दिल्ली में प्रदर्शन की तैयारियों में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। देखिए, अगस्त क्रांति को नहीं भूलना है, आपको अगस्त क्रांति के लिए तैयार रहना है, क्योंकि ये संपूर्ण क्रांति होगी। देखिए, संपूर्ण क्रांति का क्या मतलब है यहाँ पर वो भी बताया गया। S C Os, J C Os, N C Os जवान को संपूर्ण आर्थिक न्याय और समस्त भेदभाव से मुक्ति। 15 अगस्त को ऐतिहासिक लाल किले से प्रधानमंत्री जी जो है राष्ट्र को संबोधित करते हैं और भारी संख्या में रामलीला ग्राउंड दिल्ली में हमारा जमावड़ा से वो नैतिक रूप से दबाव में होंगे। यानी 15 अगस्त को जब वो लाल किले से भाषण देंगे, संबोधित करेंगे देश को, और इतना बड़ा संख्या बल देखेंगे अपने सामने, तो देखिए उन पर प्रेशर जरूर होगा। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात कही गई है। अगस्त क्रांति से पहले मैं कई राज्यों में जाकर सभी सैनिक संगठनों और भूतपूर्व सैनिकों को एक छत के नीचे लाने का प्रयास करूंगा। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है यूनिटी। अगर देखिए आप छोटे-छोटे संगठन हैं, आप अपने ज़िले में, अपने इलाके में केवल इस चीज़ों को डीएम को ज्ञापन देके रुक जाएंगे तो इससे काम नहीं चलेगा। आपको देखिए कंबाइंड होना पड़ेगा। देखिए पहली बार एक ऐसा अच्छा मौका मिल रहा है जहां पर नेतृत्व जो है जेसीओज, एससीओज, एनसीओज का पर्सनल नेतृत्व है, यानी उनके लिए कोई भी ऑफिसर्स नहीं खड़ा है। तो इतना अच्छा मौका है, उसको आपको हाथ से नहीं गंवाने देना है। तो उसके लिए देखिए ये जो है बैठक भी करेंगे और उत्तराखंड अगस्त क्रांति के लिए उत्तराखंड से दस हज़ार सैनिक आने की सूचना भी मिली है। ये लड़ाई जो होगी निर्णायक होगी, डिसीजिव होगी। जैसा आप सभी को पता है 8 फरवरी 2023 को रक्षा मंत्री जी और 10 फरवरी 2023 को सचिव एमओडी के सामने अपनी मांगे मैं विस्तार से समझा चुका हूं। देखिए जो हमारी मांगे हैं उनके ऊपर ये विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, उनको समझा चुके हैं और मिलके भी आए थे, उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था। तो देखिए 12 मार्च 2023 को आप सभी को पता है कि देश से बहुत स्थानों से सभी जो सैनिक वीर नारीज इकट्ठा हुए थे। आपका योगदान और भागीदारी एक ऐतिहासिक घटना है। अगस्त क्रांति की तैयारी अभी से करनी है। मैं देश के करीब 50 से अधिक स्थानों पर अगस्त क्रांति से पहले बैठकें करूंगा। देखिए ये कहना है voice of ex serviceman society के चेयरमैन वीर बहादुर सिंह जी का। देखिए आपको ये मौका मिला है, इस मौके को हाथ से नहीं गंवाने देना है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि नेतृत्व जो है ऑफिसर के हाथों में नहीं है, तो देखिए कोशिश करना कि ये नेतृत्व जो है आप ही के हाथों में रहे, हमारे ही हाथों में रहे, यहाँ से निकल के आगे ना जा पाए, नहीं तो फिर इतना बड़ा कह सकते हैं कि संगठन बनना बहुत मुश्किल काम है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।